हेलो स्टूडिंट आम दिविया कथिर्यांड जैसे कि हम लोग कंटिन्यू कर रहे हमारा चैप्टर नंबर 10 एन इट्स मार्केटिंग मेनेजमेंट अब जनरली गईज मार्केटिंग एंड सैलिंग का जो कॉंसेफ्ट है वो हम लोगों को बहुत सिमिलर सा लगता है लेकिन आ मार्केटिंग क्या है एंड एग्जेट सैलिंग क्या है क्लियर तो फॉर्स्ट वन हमारा मीनिंग है मार्केटिंग इस एन आइडिन्टिफिकेशन ओफ दे नीज आफ दो कंजूमर विच प्रॉफिट एंड कंजूमर साडिसफेक्शन यानि कि हम लोगों ने देखा था कि म मार्केटिंग प्रॉसेस का जो फॉस्ट वन पॉइंट था उसका जो फॉस्ट वन फंक्शन था वो क्या था मार्केट का रिसर्च करना अब मार्केट रिसर्च हम लोग क्यो करेंगे क्यों कि हम लोग यह जान रहे है कि हमारे कस्टमर को क्या अच्छा लग रहा है उसे क्य पसंद आये गया, क्लियर, current and as well as in future, तो जो हमारा marketing है, वो किसके उपर focus करेगा, कि हमें consumer का satisfaction चाहिए, तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसकी need पे focus करेंगे, उसकी need जानना जरूरी हम समझेंगे, और साथ ही में हम लोग उसमें से profit भी on करना चाहेंगे, यानि कि profit भी साथ में consumer का satisfaction भी चाहिए, और selling में क्या होता है, तो कि exchange of goods or services for the money is known as selling, यानि कि selling में कहीं बे भी ऐसा consumer का जिक्रिन नहीं हुआ है, कि उसका satisfaction important है, नहीं है, हमें सिर्फ goods का और service का exchange करना है, behalf of money, और उसको पसंद आये, ना आये, उससे हमें कोई लेना देना नहीं है, यानि की selling पे सिर्फ money पे focus किया जाएगा, marketing में profit as well as consumer का satisfaction है, उन दोनों पे focus किया जाएगा, clear, second one is scope, area of work is very wide, of course marketing में हम लोग दोनों चीज़े ध्यान में रख रहे हमारे consumer को और हमारा profit को, clear, तो यहां पे जो हमारा working का area है, वो बहुत ही wide होगा, which includes, यहां पे क्या-क्या include होगा requirement of a consumer, consumer की requirement क्या है, उसे क्या चाहिए, उसे क्या पसंद आएगा, clear, then price of product, of course consumer को satisfaction तभी मिलेगा, जब उसको साधा से जाधा quality वाला goods, reasonable price में मिलेगा, clear, and then after sell service, हमारा जो selling खतम हो जाता है, उसका मतलब यह नहीं है कि हम लोगों का और consumer का रिष्टा खतम हुआ, उसके अग भी हम लोगों उने देखा था function of marketing में, last वाला पॉइंट हमारा कौन सा था 15 नंबर का, after sell service, तो उसमें बहुत सारी चीजे होती है, repairing and all that, तो उसके लिए भी हमें consumer पर focus करना पड़ेगा, clear, then after selling में क्या है, तो कि area is very limited, यानि कि यहाँ पर working का जो area है, वो बहुत ही limited है क्योंकि हम सिफ मरी पर focus करेंगे, which includes the transfer of ownership of products from the seller to consumer, यानि कि हम लोग यहाँ पर सिफ क्या focus करेंगे, हमें हमारा goods exchange करना है, यानि कि ownership transfer करना है, उसके बदले में हम लोग पैसे लेंगे, और यहाँ पर बात क्या हो जाएगी, खतम हो जाएगी, clear, further than after objective, objective क्या रहेगा उसका तो कि earning profit with consumer satisfaction, marketing में हमें consumer का satisfaction भी चाहिए, साथ में profit भी चाहिए, तो यहाँ पर दोनों हमारे objective रहेंगे profit as well as satisfaction, और यहाँ पर हम लोगों का जो selling है, उसमें क्या रहेगा, तो कि earning profit by selling, हमें सिफ profit पैसे से लेना देना है, बाकि कोई नहीं लेना देना है, clear, further than after parties, कौन-कौन से लोग यहाँ पे include होंगे marketing में, तो कि suppliers है, middlemen है, distributors है and consumer है, बहुत सारे लोग हमारे यहाँ पे जुड़े हुए होंगे, क्योंकि हमें consumer का satisfaction भी focus करना है, क्योंकि हम लोग उसके लिए research करेंगे and all that, तो इसके लिए बहुत सारे मतलब हमें connection chain बनानी पड़ेगी, और यहा beginning with the market research and end with after sales service, हम लोगों ने यह function में देखा है clear, जो इसका previous lecture है उसमें, तो यहाँ पे शुरू होगा market research से work और खतम होगा after sales service, और selling में क्या होगा, to begin with the production, यानि कि हम लोग production करेंगे, वो हमारा पहला function होगा, पहला काम होगा and end with providing goods or service, और जब भी हम लोग उसको goods or services provide कर तो वहाँ पे हमारा काम खतम हो जाएगा, उसके बाद कुछ होता है तो उसके लिए selling में कोई responsibility नहीं होगी, clear, then after a need for capital, कितना capital चाहिए होगा, किसके लिए चाहिए होगा, for sorting, storing, sorry, gradation, packing, labelling, transportation and etc., हम लोग उने total 15 function देखें marketing के, तो उन सब के लिए हमें finance चाहिए होगा, capital च यह सारी चीज़े free of cost में होने वाली नहीं है, clear, और selling में किसके लिए चाहिए होगा, तो कि working capital requirement is less, क्योंकि हम लोगों को यहाँ पे limited area में work करना है, तो production से लेके selling तक का जेतना मतलब खर्चा होगा, उतने हम लोगों को पैसे चाहिए होगी, clear, for then after efforts, making efforts toward production according needs of a consumer, यानि कि हमें production में ऐसे efforts डालने होंगे कि consumer के need के according होने चाहिए, clear, and making them reachable to consumer, सिफ ऐसा नहीं है कि उसको चाहिए वेसे goods बना दिये है, उसको consumer तक पहुंचाने भी पढ़ेंगे, clear, और selling में हम लोग क्या effort करने वाला है, तो कि making efforts toward preparing consumer to accept the product, हम लोग यहाँ पे सिफ consumer पे effort डालेंगे कि वो हमारा product purchase करने के लिए ready हो जाए, उसको convince करने का काम यहाँ पे selling में सिफ होगा, बाकि और कोई efforts हम लोग यहाँ पे नहीं डालेंगे, clear, guys, तो यह होगा हमारा difference between marketing and selling, note that कि यह important question है, और जितने भी differences है, guys, OCM में, यानि कि हम our organization of commerce and management में, वो जाधा तर important ही है, क्योंकि आपने previous board के examination के paper देखे होंगे, उसमें 3-4 difference हो पूछे ही जाते है, तो यह chapter में भी marketing and selling का difference है, वो काफी important है, two mark के लिए पूछा जाता है, तो आपको four point लिखने है, और three mark के लिए पूछा जाता है, तो आपको six point लिखने है, clear, guys तो आज का जो हमारा lecture है, वो हम लोग यहाँ पर खतम करते हैं, आगी का जो question है, वो next lecture में देखेंगे, तब तक के लिए, be happy, be safe